Hello friend, SM Education Services के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं एस के सिंह, एमबीबीएस काउंसलर। जैसा कि आप सबको मालूम है, महाराष्ट्र ने, उत्तराखंड ने राउंड वन का रिजल्ट पब्लिश कर दिया है और साथ में आज छत्तीसगढ़ ने भी अपना रिजल्ट पब्लिश कर दिया। इससे पहले उत्तर प्रदेश ने भी अपना रिजल्ट को पब्लिश किया था। तो मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ महाराष्ट्र, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ का क्या रहा CLOSING RANK category wise. इन वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखें। आज बहुत सारे फ़ोन कॉल आ रहे हैं उन स्टूडेंट को जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं और कहीं ना कहीं वो चॉइस फिलिंग में मिस्टेक मिस्टेक किए, जिसके कारणवश खमियाजा ये भुगतने को मिल रहा है कि उन्हें सीट मिलने की चांसेस राउंड वन में जो हो रही थी वो नहीं मिल पा रही है। और राउंड टू में कुछ बच्चों को मिल पाएगा, लेकिन कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्हें मॉपअप तक मिलेगा, लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि मिस्टेक किए हैं, एक छोटी मिस्टेक नहीं, ये बड़ी मिस्टेक की है, जिसकी वजह से उनको मॉपअप तक या स्टे वैकेंसी तक भी सीट नहीं मिल पाएगा और उन्हें फाइनली इस साल ड्रॉप करने पड़ सकता है, रिपीट करने पड़ सकता है। तो इसके लिए आप यदि चाहें तो हमारे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जो भी काउंसलिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है इसके लिए आप डिटेल्स ले सकते हैं, या फिर वो इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं और काउंसलिंग के लिए गाइडेंस ले सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले महाराष्ट्र का क्या रहा CLOSING RANK गवर्नमेंट का, इसके बाद प्राइवेट की बात करूँगा। तो ओपन कैटेगरी में जेन General ओपन कैटेगरी में यानी कि General कैटेगरी का स्टूडेंट को 581 नीट स्कोर पे सीट मिला। अगर रैंक की बात किया जाए तो 29,520 ऑल इंडिया रैंक पे सीट मिला गवर्नमेंट का ये। और अगर वोमेन का बात किया जाए, लड़कियों को बात किया जाए तो ये 581 पे ही सीट मिला। अगर रैंक की बात किया जाए तो 29,751 पे क्लोज हुआ। एससी कैटेगरी की बात किया जाए तो General को 491 नीट स्कोर पे सीट मिला। अगर ऑल इंडिया रैंक की बात किया जाए तो 94,306 पे क्लोज हुआ। अगर वोमेन की बात किया जाए तो 492 पे एससी वोमेन 492 पे क्लोज हुआ। अगर रैंक की बात किया जाए तो 93,336 पे क्लोज हुआ। एसटी कैटेगरी की General को 355 नीट स्कोर पे सीट मिला, लास्ट सीट। अगर रैंक की बात किया जाए तो 24,938 पे क्लोज हुआ। वहीं एसटी वोमेन की बात किया जाए तो 354 नीट स्कोर पे सीट मिल चुका है। अब V I D D T A की बात किया जाए तो General 530 पे सीट मिला। अगर रैंक की बात किया जाए तो 62,939 ऑल इंडिया रैंक पे सीट मिला। एन टी वन बी का बात किया जाए तो General स्टूडेंट को सॉरी स्टूडेंट को 496 पे सीट मिला। अगर ऑल इंडिया रैंक की बात किया जाए तो 89,636 पे सीट मिला। वहीं वोमेन की बात किया जाए एन टी वन का तो 494 नीट स्कोर पे सीट मिल चुका था। एन टी टू सी का बात किया जाए तो यहाँ पे जो लड़के हैं बॉयज, इनको सीट मिला 556 नीट स्कोर पे। अगर रैंक की बात किया जाए तो 44,779 पे मिला। वहीं वोमेंस का बात किया जाए तो एन टी टू का वोमेंस का तो 556 नीट स्कोर पे सीट मिला। अगर रैंक की बात किया जाए तो forty four thousand eight hundred and forty four पे क्लोज हुआ। एन टी थ्री का बात किया जाए तो General बॉयज को फाइव सेवन टू पे सीट मिला। अगर ऑल इंडिया रैंक की बात किया जाए तो thirty four thousand five hundred and thirty seven all India rank पे सीट मिला लास्ट सीट। वोमेन की बात किया जाए तो फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी पे सीट मिल चुका था नीट स्कोर पे। अगर रैंक की बात किया जाए तो रैंक इनका था thirty five thousand eight hundred and sixty one all India rank पे सीट मिला। ओबीसी के बात किया जाए तो ओबीसी में General को यानी कि वाई को सीट मिला फाइव सेवन टू नीट स्कोर पे। रैंक के बात किया जाए तो thirty four thousand five hundred and sixty eight all India rank पे सीट मिला जो लास्ट सीट। अब बात करते हैं ई डब्ल्यू एस और ओबीसी का। तो ई डब्ल्यू एस की कैटेगरी के जो ई डब्ल्यू एस के बिलोंग करते हैं और वो वाई जो हैं उनके लिए जो CLOSING RANK रहा वो thirty four thousand two hundred eighty all India rank पे क्लोज हुआ। वहीं नीट स्कोर के बात किया जाए तो फाइव हंड्रेड सेवेंटी थ्री पे लास्ट सीट मिला गवर्नमेंट की। अगर जेन ई डब्ल्यू एस की अगर फीमेल की बात किया जाए तो five hundred seventy three NEET score पे सीट मिला। अगर रैंक की बात किया जाए तो four thirty four thousand two hundred and nine all India rank पे सीट मिला है। ओबीसी कैटेगरी के अगर बात किया जाए मेल का तो मेल का 572 नीट स्कोर पे सीट मिला और फीमेल को 573 नीट स्कोर पे सीट मिला। अब बात करते हैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के, महाराष्ट्र में प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के क्या रहा CLOSING RANK. तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में General कैटेगरी को मेल के लिए फाइव टू सेवन पे सीट मिला, फी, फीमेल कैंडिडेट को General कैटेगरी के फाइव थर्टी नीट स्कोर पे सीट मिला। एससी कैटेगरी के मेल को फोर सेवेंटी नीट स्कोर पे सीट मिला, वहीं फीमेल को four seven three NEET score पे सीट मिला। एसटी कैटेगरी में मेल को three three seven NEET score पे सीट मिला, वहीं फीमेल को three two five NEET score पे सीट मिला। V I D T A को अगर बात किया जाए तो मेल को five zero seven NEET score पे सीट मिला, वहीं फीमेल को five zero three sorry five zero five NEET score पे सीट मिला। एन टी वन को मेल को four seven five NEET score पे सीट मिला, वहीं फीमेल को फोर सिक्स वन पे सीट मिला। एन टी टू को मेल को सीट मिला वो फाइव टू सिक्स पे, वहीं फीमेल को सीट मिला वो मिला आपको फाइव थ्री वन पे। एन टी थ्री के बात किया जाए मेल को तो मेल को जो सीट मिला फाइव टू सेवन पे, फीमेल के सीट मिला फाइव टू सेवन पे। ओबीसी कैटेगरी की अगर बात किया जाए तो मेल को मिला five two five NEET score पे, वहीं फीमेल को मिला फाइव टू फाइव, यानी कि सेम नीट स्कोर पे सीट मिला, बस रैंक का डिफरेंस देखने को मिला। तो ये था गवर्नमेंट और प्राइवेट का महाराष्ट्र का CLOSING RANK और क्लोजिंग नीट स्कोर। अब बात करते हैं उत्तराखंड का। उत्तराखंड में जो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए CLOSING RANK रहा General कैटेगरी का, वो रहा आपका नीट स्कोर 582 पे क्लोज हुआ। 582 जिनका नीट स्कोर था उन्हें लास्ट सीट मिला उत्तराखंड के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, जो कि गवर्नमेंट दून मेडिकल कॉलेज देहरादून में है, वो सीट मिला। और government Doon medical college OBC category को भी मिला लास्ट CLOSING RANK। और लास्ट अगर नीट स्कोर की बात किया जाए तो five four five NEET score पे। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज दून में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के स्टूडेंट को जो लास्ट सीट मिला है वो फाइव थ्री टू पे वहीं बात किया जाए एससी कैटेगरी के स्टूडेंट को तो 404 पे लास्ट सीट मिला है, यानी कि government Doon medical college Dehradun में ही। एसटी कैटेगरी को भी government Doon medical college Dehradun में ही लास्ट सीट मिला है, वो 459 नीट स्कोर पे रैंक बगल में दिया हुआ है, उसको आप खुद से रीड कर सकते हैं। वोमेन के बात किया जाए General कैटेगरी में यानी कि फीमेल को, तो दून मेडिकल कॉलेज में ही लास्ट सीट मिला है 585 नीट स्कोर पे। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो वोमेन्स हैं इनको लास्ट सीट मिला है 538 पे, जो कि government Doon medical college Dehradun में ही मिला है। ओबीसी वोमेन्स को मिला है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो है दून में, ये मिला है आपको 549 नीट स्कोर पे। वहीं एससी कैटेगरी के अगर वोमेन्स के बात किया जाए तो इसका सीट लास्ट CLOSING RANK गया है, अगर लास्ट अगर नीट स्कोर के बात किया जाए तो 417 पे मिला है। ये कॉलेज का नाम है government Doon medical college Dehradun. ST category women को सीट मिला है 503 पे। एसटी कैटेगरी का कट ऑफ हाई जाता है क्योंकि सीट कम है और स्टूडेंट ज़्यादा है। ये कॉलेज का नाम है government Doon medical college Dehradun. ये आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं एसटी कैटेगरी एससी कैटेगरी सभी का। अब यहाँ पे नेक्स्ट है आपका प्राइवेट कॉलेज का। तो प्राइवेट कॉलेज में यूआर कैटेगरी वोमेन्स के लिए जो CLOSING RANK है प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के लिए one lakh forty thousand two hundred and twenty NEET score की बात किया जाए तो 442। कॉलेज का नाम है Shri Guru Ram Rai institutes of medical science Dehradun. OBC women's का बात किया जाए तो Shri Guru Ram Rai institutes of medical science Dehradun close हुआ है ओबीसी में वोमेन्स में, और 342 नीट स्कोर पे। रैंक के बात किया जाए तो two lakh fifty nine thousand five hundred and five पे। एससी कैटेगरी वोमेन्स का Shri Guru Ram Rai institutes of medical science Dehradun he close हुआ है। 132 नीट स्कोर में सीट मिल चुका था स्टेट कोटा का, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट है मैनेजमेंट कोटा का। ये मैंने अभी बात किया था स्टेट कोटा का, ठीक है, जिसका फी कम होता है। मैनेजमेंट कोटा में जो सबसे क्लोजिंग लो CLOSING RANK गया है वो गया है श्री गुरु राम राय मेडिकल कॉलेज देहरादून का। ये 314 नीट स्कोर पे लास्ट सीट मिला है। वहीं हिमालय मेडिकल कॉलेज को 423 लास्ट नीट स्कोर पे सीट मिल चुका था। ये था आपका आ, उत्तराखंड का CLOSING RANK। अब बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि राउंड वन में ऐसा CLOSING RANK चला चुक गया है, तो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि क्या सीट मिल पाएगी राउंड टू में या मॉपअप राउंड में। कट ऑफ तो बिल्कुल हाई गया है पिछले साल के कंपेयर में। तो ब्रदर उत्तराखंड की कट ऑफ कभी हाई नहीं जाती है, ना कभी हाई जाएगी। और महाराष्ट्र भी एक ऐसा स्टेट है जहाँ की कट ऑफ बिल्कुल आपका पिछले साल के नियर अबाउट रहेगा, कोई खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। आप बिल्कुल स्ट्रे वैकेंसी मॉपअप राउंड तक जाइए, बिल्कुल सीट मिलेगा। यदि आप चॉइस अच्छे से किए होंगे तो आसानी से आपको सीट मिल सकता है। अदरवाइज यदि चॉइस में थोड़ा भी मिस्टेक या भूल किए होंगे तो सीट मिलने में दिक्कत हो सकती है। और आज छत्तीसगढ़ का भी सीट अलॉटमेंट आया है, इसमें भी कट ऑफ काफ़ी हाई गया है। General कैटेगरी को जो प्राइवेट सीट मिला है वो 569 नीट स्कोर पे सीट मिला है। तो कहीं ना कहीं ये जो कट ऑफ है हर एक स्टेट का ऊपर की ओर देखने को मिल रहा है।
लेकिन मॉपअप राउंड तक या सेकेंड राउंड में नीचे आते हुए दिखेगा। तो अभी से डरना नहीं है, आप काउंसलिंग कीजिए, अच्छे से काउंसलिंग कीजिए। बिल्कुल आप एक एक कॉलेज को अपने बजट के अकॉर्डिंग, यदि आप प्राइवेट कॉलेज चुन रहे हैं तो अपने बजट के अकॉर्डिंग जो कॉलेज आपके रैंक पे मिल सकता है उन कॉलेज को बिल्कुल टच कीजिए। ऐसा नहीं कि आपके कॉलेज जो मिलना था उसे आप फिल ही नहीं किए और आप ज़्यादा मतलब हाई रैंक वाले कॉलेज को आप चूज कर लिए जो कि आपको मिल नहीं सकता था। तो ये खास करके ये जो प्रॉब्लम आती है वो कहीं ना कहीं महाराष्ट्र का स्टूडेंट को ज़्यादा ये प्रॉब्लम को फेस करने पड़ता है। तो इन सारे चीज़ों से बचिए, क्योंकि जो भी स्टेट है इस महाराष्ट्र के अलावा वो चॉइस फिलिंग दोबारा करवाते हैं, चॉइस एडिटिंग भी होती है, लेकिन महाराष्ट्र के अंदर नहीं होता है। और जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो महाराष्ट्र के राउंड वन का रजिस्ट्रेशन नहीं किए थे और राउंड टू में न्यू फ्रेश रजिस्ट्रेशन करेंगे, वो शायद ये सारे चीज़ों को सीख के आप अच्छे तरीके से चॉइसेस करें, ताकि जो स्टूडेंट राउंड वन में रजिस्ट्रेशन किए, चॉइस फिलिंग किए, काफ़ी ज़्यादा भूल हुआ उनसे, काफ़ी मिस्टेक हुए, उन मिस्टेक को शायद आप परख चुके होंगे और इसके अकॉर्डिंग ही आप चॉइसेस करें जो आपके बजट में और आपके नीट स्कोर में आ सकता है। ज़्यादा अच्छा कॉलेज के चक्कर में रहेंगे तो आपको ये भी कॉलेज आएगा जो मिल सकता था और वो तो मिलना ही नहीं है। तो जी हाँ दोस्तों, जिनको सीट मिला उनको हमारे तरफ से congratulation, SM Education Services की तरफ से कॉन्ग्रेचुलेसन। बहुत सारे हमारे पेड मेंबर हैं जिनका कि सीट मिला महाराष्ट्र में भी, उत्तराखंड और साथ में छत्तीसगढ़ में भी। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you so much.